हेलो दोस्तों, हमने पिछले वीडियो में आपको बताया था, ये गोला जो दिख रहा है आपको ना, इसके बारे में बताया था। और मैं ये भी आपको कहा था कि मैं अगले वीडियो में vrit ka chap समझाऊंगा और त्रिज्यखंड और साथ ही वृत्तखंड जानेंगे। तो सबसे पहले समझ लेते हैं vrit ka chap kise kahate hain. तो गाइज यहाँ पर आप सबको आसानी से दिख रहा होगा चाप, जिसको मैंने परिभाषा लिख रखा है कि परिधि का कोई एक भाग को चाप कहते हैं। गाइज ये जो गोला आपको दिख रहा है, ये जो लाइन आपको दिख रहा है, ये क्या है, परिधि है। और इसका ही कोई एक भाग, जैसे यहाँ से यहाँ हम एक भाग ले लेते हैं, तो यहाँ ये जो दिख रहा है ना, यही ये जो भाग आपको दिख रहा है, यही हमारा क्या है, चाप है। तो वृत्त जब बनता है तो ऐसे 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 गोला होकर के बनता है। तो ये क्या है, परिधि, और इसका ही कोई एक भाग यहाँ से यहाँ भी ले लीजिए, तो यहाँ से यहाँ कोई एक भाग, इसको आप एम मान लीजिए, इसको एन मान लीजिए। तो गाइज ये जो भाग आपको दिख रहा है, ये भाग जो दिख रहा है, यही आपको चाप कहलाता है। तो चाप अगर आपको समझना है तो जैसे यहाँ से यहाँ भी एक चाप हो गया, तो चाप आपको आसानी से याद रखना है कि वृत्त का कोई एक भाग को हम क्या कहेंगे, चाप कहेंगे। तो चाप आपको आ गया होगा, ठीक है। जैसे वृत्त बनता है तो ऐसे ऐसे बनता है, और यहाँ से यहाँ कर यहाँ भी रुक गया तो ये हमारा क्या हो गया, एक चाप ही हो गया, ठीक है। तो चलिए आगे अब हम समझ लेते हैं त्रिज्यखंड। यहाँ पर आप वीडियो की क्वालिटी को बढ़ा लीजिए ताकि आपको समझ में ज़्यादा आए। दिख रहा है आपको त्रिज्यखंड, जिसे इंग्लिश में कहते हैं सेक्टर। ओके गाइज, यहाँ पर आगे देखने को मिल रहा होगा वृत्त का वह भाग जो दो त्रिज्याओं तथा साथ ही चाप से घिरकर बनता है, एक त्रिज्यखंड कहलाता है। यहाँ पर एक एक चीज को ध्यान से सुनिए। कह रहा है वृत्त का वह भाग जो दो त्रिज्याएं, गाइज यहाँ से लेकर के यहाँ, ये हम जो खींचे ये क्या है, त्रिज्या है। तो एक त्रिज्या हो गया यहाँ, और दूसरा हम यहाँ भी खींच सकते हैं, यहाँ भी खींच सकते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप कहीं भी खींच सकते हैं। तो हम एक यहाँ खींच लिए, यहाँ से यहाँ खींच लिए, और दूसरा हम यहाँ से यहाँ खींच ले रहे हैं, तो दो त्रिज्याएं हो गया ये। और साथ ही कह रहा है चाप से घिर कर, ये जो भाई यहाँ से यहाँ मैंने आपको बताया, यहाँ से यहाँ एक भाग हुआ कि नहीं, तो यहाँ से यहाँ ये क्या हो गया, चाप हो गया। तो ये जो आपको दिख रहा है, ये खाली स्थान जो आपको दिख रहा है, ये खाली स्थान क्या है, त्रिज्यखंड है। तो त्रिज्यखंड में आपको आसानी से याद रखना है कि दो त्रिज्याओं होंगे और एक चाप होगा, यहाँ से यहाँ एक चाप हो गया और यहाँ से एक दो त्रिज्याएं हैं। तो यहाँ जो आपको खाली स्थान जो दिख रहा है, ये सब के क्या हैं, ये सब के सब त्रिज्यखंड है, ठीक है। और यहाँ पर भी ये देख सकते हैं, ये जो खाली स्थान है ये क्या हो गया, त्रिज्यखंड ही हो गया। क्यों? क्योंकि यहाँ देख सकते हैं ये दो त्रिज्या हो गया और ये बड़ा सा एक यहाँ से यहाँ क्या है, एक चाप है। तो यहाँ पर यह भी स्थान क्या हो गया, त्रिज्यखंड, और यह भी स्थान त्रिज्यखंड हुआ। तो त्रिज्यखंड आपको आ गया होगा। चलिए अब हम समझ लेते हैं वृत्तखंड। गाइज अगला हमारा टॉपिक आ जाता है वृत्तखंड। यहाँ पर वृत्तखंड आपको दिख रहा होगा, जिसे इंग्लिश में कहते हैं सेगमेंट ऑफ सर्कल, ठीक है।
तो यहाँ पर परिभाषा है वृत्त का वह भाग जो एक जीवा और साथ ही चाप से घिरकर बनता है एक वृत्तखंड कहलाता है। तो ये जो आपके सामने दिख रहा है ये ये वृत्त है और इसका यहाँ से यहाँ अगर हम कोई रेखा खींच देते हैं तो ये हमारा जीवा हो गया और यहाँ से यहाँ हम खींच दिए तो ये क्या हो गया, चाप हो गया। मैं आपको पीछे ही बताया हूँ चाप कि यहाँ से यहाँ मान लेते हैं अगर कोई खींचते हैं तो ये हमारा एक चाप हो गया। तो यहाँ से यहाँ एक जीवा हो गया और यहाँ से एक चाप हो गया। तो यहाँ पर ये देख पा रहे हैं कि जीवा और साथ ही चाप से घिर कर यहाँ पर जो भी स्थान आपको दिख रहा है ये सभी के सभी स्थान जो हैं ये वृत्तखंड है। गाइज आप जीवा बड़ा ले सकते हैं, छोटा ले सकते हैं, जैसे यहाँ पर गौर कीजिए आप यहाँ से यहाँ भी ले सकते हैं। तो यहाँ से यहाँ एक जीवा और यहाँ से यहाँ एक चाप खींचे तो यहाँ पर जो भी स्थान जो हुआ ये स्थान हमारा क्या हो जाएगा, वृत्तखंड। तो आप वृत्त में कहीं पर भी ले सकते हैं, आप बीच में भी ले सकते हैं, आप इधर साइड में भी ले सकते हैं। तो गाइज यहाँ से यहाँ एक हम जीवा खींच लिए और यहाँ से यहाँ एक क्या हो गया, एक चाप हो गया। तो ये यहाँ पर जो जितने भी स्थान आपको दिख रहे हैं ये सभी के सभी स्थान क्या हो जाएंगे, वृत्तखंड। वृत्तखंड यानी समझिए वृत्त का टुकड़ा, यानी हम अलग बनाते हैं तो यहाँ से यहाँ कुछ इस प्रकार से, तो यहाँ से यहाँ ये क्या हो गया, ये जो स्थान हो गया यही हमारा हो गया वृत्तखंड। ठीक है, ये वाला यहाँ वाला हम काट लिए दोस्तों, तो यहाँ से यहाँ ये क्या हो गया, वृत्तखंड। अगर आपको ये समझ में नहीं आया होगा तो आप पिछले वीडियो को थोड़ा सा देख लीजिएगा, इसके बाद ये आसानी से आपको आ जाएगा। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा चैट सेक्शन में लिखना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।